नमस्कार, A to Z दिशिष उशा कोरजानी में आप सब का स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने जा रहे हूँ कुट्टो के आटे के पराठे इसे आप कोई भी सबजी के साथ ले सकते हैं मैंने इसे सब के आलू की सबजी के साथ ये इतने सौफ्ट और टेस्टी बनते है खास बात ये है कि आप इसे वरत में ले सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आप इसे ऐसे भी बना कर खा सकते हैं तो ये पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस को ओन कर लेंगे कडाई रख देंगे और इसमें हम डालेंगे ये वाले बाउल से एक बाउल भरकर पानी और इसे ढखकर गरम होने देंगे जैसे ये गरम हो जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे नमक, एक चौथाई चमच या फिर स्वात के अनुसर और थोड़ असागी मिलाकर जिस सब्लों से पानी लिए था उसी बाउल से उपको कुट्टू का आटा डाल दीना है और इसे बस अच्छे से मसलते जाना है और एक आटे की तरह गूंद लेना है तो ढखकर जब आप पांच मिंट तक इसे रखे तो गैस को आपको बंदी कर लीना है और बस इसे अच्छे से मसलती जाएं और एक आटे की तरह गूंद ले और इसमें से एक लोई निकाल ले चकल पर एक ही साथ तीन सिख जाएंगे तो आप देख सकते इस तरह से मैंने पराठा बेल लिया है और बेलते वक्त यह बिलकुल भी तूटता नहीं है बहुत ही आसानी से आप देख सकते अच्छे से हो रहा है यह तो इस तरह से पराठा बेलना है थोड़ा सा मोटा ही रखना है तबा मैंने अच्छा गरम करने रख दिया था अब यहाँ पर इस तरह से पराठे डाल देंगे और इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेखेंगे आपको लगे कि यह थोड़ा थोड़ा सिखना शुरू हो गया है तो इस पर तेल लगाएं दोनों तरफ से और अच्छे से और आप इसके ओपर तेल या फिर गी या फिर मखन जो आप पराठो पर पसंद करते हैं वो आप लगा सकते हैं आप देख सकते हैं दोनों तरफ से मैंने अच्छे से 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 शेक लिया है तो बस इस तरह से निकाल लेंगे और दूसरे भी इसी तरह से बना लेंगे और इसे मैंने यह सूखी आलू की सबजी के साथ बहुत ही टीस्टी लगते है और इतने सौफ्ट पराठे बनते है न तो आप इसे जब भी व्रत हो तब बनाए या फिर ऐसे भी बना कर खाए आपको बहुत ही पसंद आए कि ज़रूर ट्राइ कीजिए अपको रेसेपी कैसी लगी अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल ना बूले थैंक यू फॉर वाचिंग